हमारे पास काफ़ी सारे सवाल ये आते हैं कि अगर कोई भी एक पर्सन अगर अपनी लीगल लायबिलिटी उतारने के लिए अगर किसी को चेक दे देता है और चेक देने के बाद जो है उसकी अगर डेथ हो जाती है तो किसकी लायबिलिटी होगी, या फिर अगर उसने खुद के अकाउंट से अपने सिंगल अकाउंट से उसने चेक दिया है, उस पर उसके खुद के सिग्नेचर हैं और वो चेक इशू कर देता है और इशू करने के बाद अगर उसकी डेथ हो जाती है तो किसकी लायबिलिटी होगी, या फिर अगर जॉइंट अकाउंट है, हस्बैंड वाइफ का है या फिर पार्टनर्स हैं, उनका अगर जॉइंट अकाउंट है और किसी एक ने साइन किए हैं और जिसने साइन किए हैं उसकी अगर डेथ हो जाती है तो उस सिचुएशन में क्या जो दूसरा पार्टनर है या फिर वाइफ है या फिर हस्बैंड है वो लाइबल होंगे या फिर नहीं होंगे। ये काफ़ी सारे जो सवाल हैं वो हमारे पास आते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं हूं एडवोकेट मोहित और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Mohit Singh Ruhal. अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चेक से रिलेटेड बहुत ही बढ़िया कंटेंट इस चैनल पे आने वाला है। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जिस जजमेंट में ये लो पॉइंट डिसाइड किया गया है उसका नाम है नीता गुप्ता वर्सेस सुमन आनंद, 2023 की ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट की ये जजमेंट है। तो सबसे पहले हम इस केस के फैक्ट्स जान लेते हैं कि इस केस में क्या हुआ था। तो इस केस में जो कंप्लेनेंट था और एक्यूज थे वो एक दूसरे के नॉन थे और काफ़ी टाइम पहले से वो एक दूसरे को जानते थे, 20 साल पहले से वो जानते थे। तो इसमें क्या हुआ कि एक्यूज ने कंप्लेनेंट से 20 लाख रुपए उधार लिए और उधार लेने के बाद जो है जब उस पैसे को रिटर्न करने का टाइम आया तो एक्यूज ने कंप्लेनेंट को एक चेक दे दिया सिग्नेचर करके कि आप ये चेक लगा सकते हैं और ये जो चेक है वो क्लियर हो जाएगा। और वो जो चेक है वो दिया गया था जॉइंट अकाउंट से। जॉइंट अकाउंट था हस्बैंड एंड वाइफ का, तो हस्बैंड ने सिग्नेचर करके वहां से चेक जो है वो इशू कर दिया था, लेकिन वाइफ के कोई भी उस चेक पर सिग्नेचर नहीं थे। अब यहाँ पर जो वो चेक था वो बाउंस हो गया। बाउंस होने के बाद जो है कंप्लेनेंट ने लीगल नोटिस दिया Accused पर्सन्स को और एक्यूज ने वो जो लीगल नोटिस लेने से इनकार कर दिया, उसको जो है रिफ्यूज कर दिया। तो रिफ्यूज करने के बाद जो है कंप्लेनेंट ने एक्यूज के खिलाफ Cheque Bounce का केस डाल दिया और Cheque Bounce का केस डालने के बाद जो है एक्यूज उसमें पेश हुए। तो यहाँ पर जिस पर्सन ने वो चेक इशू किया था और उसने उस चेक पर सिग्नेचर किए थे उसकी डेथ हो चुकी थी। अब सिर्फ उस केस में उसकी वाइफ रहती थी। तो उसकी वाइफ ने एक क्वेशिंग पिटीशन डाली ऑनरेबल हाई कोर्ट में और ये कहा कि इस चेक पर मेरे कोई भी सिग्नेचर नहीं है, हालांकि ये जो चेक है ये जॉइंट अकाउंट से इशू किया गया है लेकिन इस पर मैंने सिग्नेचर नहीं किए हैं, मेरी कोई भी लाइबिलिटी जो है वो नहीं बनती है। तो यहाँ पर वाइफ का कहना यही था कि जो ट्रांजैक्शन थी वो हस्बैंड और कंप्लेनेंट के बीच में थी और उन्होंने ही जो अमाउंट था वो कंप्लेनेंट से लिया था और मेरी कोई भी देनदारी नहीं बनती, तो मेरे खिलाफ जो ये प्रोसीडिंग्स हैं इनको स्टॉप कर दिया जाए, इनको ख़त्म कर दिया जाए। तो अब यहाँ पर ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट ने आर्गूमेंट सुनने के बाद और इस केस को डिटेल में एग्जामिन करने के बाद यही फाइंडिंग दी कि वाइफ की कोई भी लीगल लाइबिलिटी नहीं बनती है, क्योंकि ये जो चेक इशू किया गया था ये इसके हस्बैंड ने इशू किया था और इस चेक पर जो है उसके ही सिग्नेचर थे और उनकी जो है वो डेथ हो चुकी है। तो यहाँ पर मानते हैं कि ये जो चेक है वो जॉइंट अकाउंट से इशू किया गया है, लेकिन जॉइंट अकाउंट से चेक इशू करना खुद में ही एक लाइबिलिटी क्रिएट नहीं कर देता। वो लाइबिलिटी तभी क्रिएट होगी जब उस चेक पर दोनों एक्यूज्ड के साइन होंगे। अगर दोनों ने इस चेक पर सिग्नेचर किए होते तो उस सिचुएशन में जो वाइफ की लाइबिलिटी है वो भी बन सकती थी, लेकिन यहाँ पर सिर्फ हस्बैंड ने सिग्नेचर किए हैं और वाइफ ने कोई भी सिग्नेचर नहीं किए हैं, तो वाइफ की कोई भी लाइबिलिटी नहीं बनेगी। और साथ में ही ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट ने यह भी कहा कि जॉइंट अकाउंट होल्डर जो है उसको तब तक प्रोसिक्यूट नहीं किया जा सकता जब तक उस चेक पर उसके सिग्नेचर ना हो। तो फाइनली जो है वाइफ के अगेंस्ट उस प्रोसीडिंग्स को ख़त्म कर दिया गया और ये कहा गया कि इनके खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं बनती है और ना ही इनकी कोई लीगल लाइबिलिटी बनती है। सो फ्रेंड्स, इस जजमेंट से हमें ये सीखने को मिलता है या फिर ये कंक्लूजन मिलता है कि जो भी पर्सन किसी दूसरे पर्सन को अगर चेक देता है तो जिस पर्सन ने वो चेक दिया है अगर उसके सिग्नेचर उस पे हैं तो सिर्फ उसकी लाइबिलिटी बनती है, किसी दूसरे पर्सन की नहीं बनती। अगर जॉइंट अकाउंट से चेक दिया गया है तो जिस पर्सन ने उस पर सिग्नेचर किए हैं उसी की लाइबिलिटी बनेगी, जो कि दूसरा जॉइंट अकाउंट होल्डर है उसकी लाइबिलिटी नहीं बनेगी। या फिर अगर दोनों ने उस पर सिग्नेचर किए हैं तो दोनों की लाइबिलिटी बनती है, अगर एक ने किए हैं तो एक ही बनती है। और साथ में ही अगर जिसने उस चेक पर सिग्नेचर किए हैं उसकी डेथ हो जाती है तो उस सिचुएशन में जो दूसरा पार्टनर है या फिर दूसरा जो जॉइंट अकाउंट होल्डर है उसको प्रोसिक्यूट नहीं किया जा सकता अगर उसके सिग्नेचर नहीं है तो। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चेक से रिलेटेड बहुत ही बढ़िया कंटेंट इस चैनल पे आने वाला है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नए किसी लीगल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.